नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट है हमारा 1.2 जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है decide whether which of the following are equal sets and which are not, justify your answer. Set A दिया है जिसमें हमको बोला है x such that three minus three into x minus one equals to two, ये हमको दिया गया है। हम इस, हम इसको सबसे पहले यहाँ पे x की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। तो देखिए सेट ए के इसमें एलिमेंट क्या आएगा वो कैसे डिसाइड करेंगे, हम ये थ्री एक्स माइनस वन को पहले सॉल्व कर लेंगे। तो three x minus one is equals to two है, तो x की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए x के साथ जो भी टर्म है उस साइड जाके, वो माइनस है तो प्लस हो जाएगी, इक्वल्स टू के अपोजिट साइड जाके two plus one three, x की वैल्यू चाहिए तो x के साथ कोई मल्टीप्लिकेशन में भी नहीं चलता है हमको, तो x के अपॉन में चला जाएगा three, three one, three three cancel one one, तो x is equals to one. तो हमको a का एलिमेंट क्या मिला है वन। सिमिलरली हम b का जो भी जो भी दिया है हमको उसको भी अच्छे से लिख लेंगे सेट में और c को भी लिख लेंगे। सेट बी जो है हमारा वहाँ पे दिया है x such that x is a natural not but x is neither prime nor, तो ऐसा एक ही नंबर है जो नेचुरल नंबर है वो प्राइम भी नहीं है और कंपोजिट भी नहीं है, ऐसा है one. C x belongs such that x belongs to N and x is less than two, तो यहाँ पे भी नेचुरल नंबर एक ही है जो टू से कम है वो है वन। तो uh, सारे ए और बी और सी में एलिमेंट एक ही आया वन, इसलिए हम बोल सकते हैं कि A equals to B equals to C. Next question में हमको पूछा है कि फिर से हमको देखना है ए और बी इक्वल है कि नहीं है। उसमें हमको ए दिया इवन प्राइम नंबर आपको पता है इवन प्राइम नंबर एक ही आता है टू, और बी जो है x such that seven x minus one equals to thirteen. तो यहाँ पे हमको एलिमेंट फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी और वो एक्स की वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे ये इक्वेशन को सॉल्व करके, seven x minus one equals to thirteen. Seven x equals to minus one इस साइड जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा, seven x is equals to thirteen plus one, seven x is equals to fourteen, x equals to two by one, x equals to कैसे आया fourteen divided by seven, seven one ज़ा सेवन टू ज़ा। तो ए, ए की भी वैल्यू टू ही आई थी और बी की भी वैल्यू टू आई, इसलिए दोनों सेट्स क्या है इक्वल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following sets are empty और क्यों। तो A is equals to A such that A is a natural number smaller than zero. Smaller than zero एक भी नेचुरल नंबर नहीं आता है तो ये सेट भी एम्प्टी रहेगा क्योंकि नेचुरल नंबर स्टार्ट होते हैं वन से। वन से कम का नंबर नेचुरल नंबर नहीं रहता है। उसके बाद b is equals to x such that x square equals to zero. तो ऑब्वियस है एक्स स्क्वायर की अगर वैल्यू ज़ीरो है तो एक्स की भी वैल्यू ज़ीरो ही रहेंगी, इसीलिए बी भी क्या है, एम्प्टी सेट है। तो हमको रीज़न में यही लिखना है कि if x square is equals to zero then the value of x will also be zero, और ज़ीरो है वो सेट में वैल्यू अगर ज़ीरो है तो वो सेट होता है empty set. C is equals to x, five x minus two is equals to zero, और ये बोला है कि हमको इसको क्या करना पड़ा, ये x जो है बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर। यहाँ पे अगर हमने सॉल्व किया फाइव एक्स माइनस टू तो क्या आता है वो देखेंगे। Five x minus two equals to zero को सॉल्व करके एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। Five x is equals to two आएगा, उधर साइड जाएगा तो x is equals to two by five आएगा। तो two by five belongs to rational number, natural number नहीं है, इसीलिए यहाँ पे भी हमको एम्प्टी सेट ही मिलेगा। तो तीनों सेट्स क्या है, एम्प्टी है यहाँ पे। तो हमको नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है write with the reason which of the following sets are finite और इनफाइनाइट। तो देखिए a is equals to x such that x less than ten, x is a natural number. तो यहाँ पे हमको लिमिट दी है कि x कहाँ तक जाएगा, लेस देन टेन है मतलब नाइन तक आएंगी x की वैल्यू, और नेचुरल नंबर है तो वन से लेके नाइन तक आएंगी। तो हम लिखेंगे कि ये फाइनाइट नंबर है क्योंकि यहाँ ये सेट में सिर्फ वन टू नाइन ही एलिमेंट्स प्रेजेंट है। Set of apparatus in laboratory, आपको पता है कि अपैरेटस कौन से कौन से रहते हैं लेबोरेटरी में। तो set of apparatus in laboratory हमको नहीं पता है, आ, ऐसी बात नहीं है, हमको सब सब लेबोरेटरी के अपैरेटस पता रहता है क्योंकि वो बहुत केमिस्ट्री के अगर हमने लेबोरेटरी में देखा तो अपैरेटस हमको पता है कितने हैं, तो हम इसको बोलेंगे फाइनाइट स्टेट सेट्स। उसके बाद b is equals to y such that y less than minus one, y is an integer. तो यहाँ पे देखिए एक हमको दिया है बट y बोला है ये लेस देन माइनस वन है बट कहाँ तक जाएगा ये हमको नहीं दिया है, इसीलिए माइनस वन से चालू होगा, मतलब less than y is less than minus one, minus one के पहले से है बट कहाँ तक uh, वो दिया नहीं है हमको वैल्यू, इसीलिए uh, हम इसको बोलेंगे infinite set. Set of whole numbers, सारे होल नंबर्स आ गए उसमें ज़ीरो से लेके अप टू इन्फिनिटी, यहाँ पे कुछ लिमिट नहीं दी है हमको, इसलिए हम इसको बोलेंगे infinite set. C is equals to set of students of class nine from your school. तो set of student of class nine जो है आपको पता है अपने क्लास में कितने बच्चे होते हैं तो हमको लिमिट पता है क्लास की, इसीलिए हम इसको फाइनाइट सेट बोलेंगे। सेट ऑफ रैशनल नंबर्स, बहुत सारे रैशनल नंबर्स हैं तो हम ऐसे डिसाइड नहीं कर सकते, यहाँ पे लिमिट नहीं दी है कि कहाँ से कहाँ तक के रैशनल नंबर्स हमको लेने हैं सेट में, इसीलिए ये हो गया infinite set. Set of people from your village, हमारे विलेज में कितनी पॉपुलेशन है ये हमको पता है, इसलिए हम इसको बराबर डिफाइन कर सकते हैं, हम एग्जैक्ट एक फिगर लिख सकते हैं, इसीलिए हम इसको बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे फाइनाइट सेट। तो यहाँ पे देखिए फाइनाइट सेट हमको समझ गया है, इनफाइनाइट सेट हमको समझ गया है, बट हमको यही देखना है कि फाइनाइट और इनफाइनाइट सेट्स जो होते हैं, फाइनाइट में कुछ ना कुछ लिमिट्स दी होती हैं और इनफाइनाइट में लिमिट्स नहीं दी होती है कि कहाँ से कहाँ तक हमको एलिमेंट्स लिखने हैं सेट में।